नवश्कार मैं हूँ अकर्शन उपल और इस समय आप ये सीधी तस्विरे देख रहे हैं आईबेन 24 पर ये जो जानवर आपको दिखाई दे रहा है ये किसी का पालतू कुत्ता है जो की इलाके में ही सदर बजार के आसपास किसी को घूमता हुआ मिला गले में आप देख सकते हैं कि पटा भी इसने डाला हुआ है और हो सकता है कि इसके जो मालिक हैं वो इसे ढूंड भी रहे हो और इने इलाके के ही कुछ लोग आप देख सकते हैं हमारे आफिस में पहुंचे हैं इसे लेकर ताकि इसको इसके मालिक तक पहुंचाया जा सके आपने पहले भी इस तरह के काफी मामले देखे हैं जिसमें जो पालतू जानवर होते हैं जब वो गुम हो जाते हैं तो लोग लगतार आई बिन 24 के आफिस में आते हैं काफी लोगों को उनके पालतू जो जानवर ह फिलाल आपको दिखाई दे रहा है जो की घूमता हुआ बाजार में कुछ लोगों को मिलता है बच्चे भी आप देख सकते हैं साथ में हैं और इन बच्चों को और इनके साथ जो इनके परिवार के लोग हैं इनको ये कुता मिल जाता है और इसे लेकर फिलाल ये आईबेन 24 क के दफ्तर में पहुंचे है ताकि जिसका भी ये पालतू कुता है उनको ये वापिस मिल जाए जिसका भी ये कुता है वो आई बेन 24 के आफिस में आकर इसको लेकर जा सकता है क्योंकि शायद ये भी अपने मालिक के पास जाना चाहता है लगातार इदर उदर देख रहा है कि मेरे मालिक अभी आएंगे और जब से ये मिला है जो लोग है आसपास के वो काफी घूम कर इसे यहां पर ढूंड रहे थे कि शायद इसके जो मालिक है इसको ढूंटे-ढूंटे मिल जाए भीया क्या नाम है आपका और ये कुता आपको कहां से मिला मेरे नाम वीजिया जी म मालिक का उसको दे दे जी तभी आपके पास आए जिसका है उसे मिल जाए इसके लिए इस कुते को हमारे आफिस में लेकर आएं मेरी आप सभी से पील जो भी लोग इस वीडियो को देख रहें इससे साथ के साथ जरूर शेयर करें जो कुता आप देख सकते हैं कि लैबरा न है अपने मालिक के बएर आप देख सकते हैं कि जो कुता है वो भी लगातार इदर-दर देख रहा है कि कम से कम इसे यह उसको नही長 कर रहा हूँ आप भी साती थे जी जब मिला आपको तो कब से कितनी द्रोगी मिले हुए इसको तक्रीबन 20-25 मिनिट हो गया है तो आपने धुनने की कोशिश भी थे तो हमारा नहीं है तो कहीं से पता नहीं लग पाया है नहीं से नाम है आपका विपिन गोस्वामी दर नहीं लगा भी काट नहीं है मतलब इतना सिदा इक कुत ज्याद हो नहीं है और फिलाल आप देख सकते हैं कि जो छोटे-छोटे बच्चे हैं वो भी यहाँ पर पहुंचे हुएं ताकि जो यह मालिक तक पहुंचाया जा सके और इस कुत्ते को कम-देख मेरी आप सभी चला जाता है और शायद ये भी चाहता होगा कि मेरे मालिक तक मुझे पहुंचाया जासा कि मेरी आप सभी से एपील जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इससे साथ के साथ जरूर शेयर करें देखी कोई बच्चा हो किसी के परिवार का कोई बजर्ग हो कोई माता गु सब लोग यहां पर आते हैं लेकिन ये जानवर जरूर है बेजवान जरूर है लेकिन इसके साथ भी बहुत सारे लोगों को प्यार होगा बहुत सारे लोग चाहते होंगे कि वो इस कुत्ते को रख ले लेकिन ये भी अपने मालिक के पास ही जाकर खुश होगा और अगर बार बार अपील की जरूर इस वीडियो को शेयर करें ताकि यह अपने मालिक तक पहुंच सके धन्यावाद अब यहां तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिएगे बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर खबर सबसे पहले पहुचे आप तक